Welcome to Sarika kitchen recipe. मैं आज लेकर आई हूँ ब्रेड से बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए ब्रेड। तो मैं चार पाँच ब्रेड ले ली हूँ और हमें चाहिए सूजी यानी कि सेमोलिना। तो इसे मैं सूजी और ब्रेड से बनाऊँगी।
तो मैं एक कटोरी रवा ले ली हूँ, आधा कटोरी दही ले लिए हैं। अगर दही खट्टा है तो दही थोड़ा कम लें, मैं ताज़ा दही यूज की हूँ इसलिए आधा कटोरी लिए हैं। अब दही और सूजी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब इसमें उसी कटोरी से थोड़ा सा पानी डाल दे रहे हैं, तो पानी आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दही और सूजी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो मैं ले रही हूँ एक आलू। आलू को हमें कद्दूकस कर लेना है। आलू को पानी में कद्दूकस करेंगे जिससे आलू काला नहीं पड़ेगा। अगर बिना पानी का कद्दूकस करेंगे तो आलू काला पड़ जाएगा, इसलिए मैं पानी में आलू को कद्दूकस कर ले रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आलू अब कद्दूकस हो गया है तो आलू को हमें धो लेना है। देखिए अच्छी तरह से धो दिए हैं और इसका पानी निकाल दिए थे। अब सूजी का घोल में हमें कद्दूकस के आलू डाल देना है और फाइन चॉप किया हुआ गाजर, फाइन चॉप किया हुआ प्याज। और इसमें स्वीट कॉर्न डाल दिए हैं। अगर आपके पास है तो डालें, ये ऑप्शनल है। शिमला मिर्च भी डाल दिए हैं। इसे हेल्दी बनाना है इसलिए इसमें ये सब डाल दे रहे हैं। और हरी मिर्च अगर आपके पास कोई भी सब्जी नहीं है तो सिर्फ आलू डालकर भी बना सकते हैं। अगर आपके पास जो भी सब्जी हो वही डाल दें। अब इसमें नमक डाल देना है अपने टेस्ट के अनुसार। आधा चम्मच खड़ा जीरा, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच पिसी हुई चीनी,
पिसी हुई चीनी नहीं है तो नॉर्मल चीनी डाल सकते हैं।
थोड़ा सा खाने वाला सोडा, एकदम थोड़ा सा डालना है। अब इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनता है क्योंकि इसमें ग्रीन वेजिटेबल्स है तो बहुत ही हेल्दी हो जाता है। अब इसमें हमें ब्रेड डाल देना है। तो चार ब्रेड मैं ले ली हूँ और चार ब्रेड को तोड़कर हमें डाल देना है। तो इसे सबसे पहले हमें मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेना है। तो मैं ले ली हूँ मिक्सर ग्राइंडर और इसमें चारों ब्रेड तोड़कर डाल दूँगी और डालकर इसे ग्राइंड कर लेना है।
तो मिक्सी में ये ब्रेड बहुत जल्दी ग्राइंड हो जाता है। तो इसमें पानी नहीं डालेंगे, इसे सूखा ही पीस लेंगे। तो देखिए ग्राइंड हो गया है। इस बैटर में मैं थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दे रही हूँ, क्योंकि लाल मिर्च पाउडर मैं डालना भूल गई थी। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च पाउडर नहीं डालें। लाल मिर्च पाउडर अच्छी तरह से मिक्स हो जाने पर इसमें हमें ब्रेड क्रम्स डाल देना है। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। इसमें अब ब्रेड क्रम्स डाल देंगे और ब्रेड क्रम्स डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ब्रेड क्रम्स डालकर इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूँ। तो छोटा चम्मच से नहीं हो रहा था तो मैं बड़ा चम्मच ले ली हूँ और इससे मैं मिक्स कर ले रही हूँ। अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया, इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दे रहे हैं। धनिया पत्ता डालकर भी इसे मिक्स कर लेना है। अब ये मिक्स हो गया है तो चलिए इसे बना लेते हैं। मैं फ्राई पैन ले ली हूँ और फ्राई पैन में थोड़ा सा तेल डाल दिए हैं। ज़्यादा तेल नहीं डालना है, थोड़ा सा ही तेल डालना है। और फ्राई पैन को चारों तरफ तेल से ग्रीस कर लिए हैं। अब इसमें आधा चम्मच सरसों का दाना डाल देना है, थोड़ा सा खड़ा जीरा, सरसों का दाना और खड़ा जीरा को चटकने देंगे। सरसों दाना और जीरा अच्छी तरह से चटक गया है तो इसमें थोड़ा सा तिल डाल दे रहे हैं। तो सफ़ेद तिल मैं डाल दी हूँ। सफ़ेद तिल डालने के बाद इसमें बैटर को डाल दिए हैं। बैटर को अच्छी तरह से फैला लेना है। इसमें बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है, बहुत ही टेस्टी। इस तरह से ट्राई ज़रूर करें, बहुत ही पसंद आएगा। इसे अच्छी तरह से फैला ले रहे हैं। ये नाश्ता ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम में कर देना है और इसे ढक देना है और ढक कर इसे पकने देना है। तो धीमी आंच पे ये पक जाएगा। ये पक जाए तो गैस की फ्लेम को तेज़ कर दें। कि एक तरफ से कुक हो गया, लेकिन थोड़ा-थोड़ा ये कुक होना बाकी है, तो इसे फिर से मैं पका लूँगी। तो इसे मैं पलट दे रही हूँ और पलट कर पीछे गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लेंगे थोड़ा सा और। तो इसे घुमा घुमा कर पका लेंगे।
ये दूसरी तरफ से पक गया है तो इसे पलट लेंगे और पलट कर तरफ भी अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। तो ये बहुत जल्दी बन जाता है, तीन से चार मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। अब ये बनकर तैयार हो गया है तो इसे एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं। इसे कट कर लेना है तो पिज़्ज़ा कटर से इसे कट कर ले रही हूँ, क्योंकि इतना बड़ा है तो खाने में दिक्कत होगा, इसीलिए हमें इसे कट कर लेना है। इस नाश्ता में ना ही हमें कोई सब्जी की ज़रूरत है, ना ही कोई चटनी की ज़रूरत है। इस नाश्ता को टोमेटो केचप के साथ सर्व करें, इंजॉय करें। तो इस तरह से इसे कट कर लिए हैं। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।